स्वागत है दोस्तों आपके अपने स्टडी चैनल Individual Study में। आज हम भारतीय भूगोल के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे जो कि है भारतीय गाय, भैंसे एवं इसके अलावा दो अन्य बकरी और भेड़ों के नस्लों के बारे में देखेंगे, क्योंकि इनके नस्ल से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा हम ये जान लें कि जिस प्रकार मानवों की जनगणना होती है उस प्रकार पशु संसाधन जितने भी हैं उनकी भी गणना होती है। जिस प्रकार मानवों <clears throat> का गणना हर दस वर्ष पर होता है, उसी प्रकार पशु संसाधनों की गणना हर पाँच वर्ष पे होती है और इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी। पशु गणना से प्राप्त आंकड़ों का उपयोग नीति निर्माण, नियोजन और अनुसंधान कार्यों के लिए किया जाता है। जो पिछला गणना हुआ था वो दो हज़ार अठारह में हुआ था, जो कि बीसवीं पशु गणना रिपोर्ट थी, और इससे पहले दो हज़ार बारह में उन्नीसवीं पशु गणना हुई थी, जिसके अनुसार पाँच सौ बारह मिलियन पशुधन हमारे देश में कुल थे। जो रिसेंट का जो गणना हुई है पशुओं का, उसके अनुसार पशुओं के कुल आबादी में वृद्धि करने वाले राज्य में पश्चिम बंगाल सबसे ऊपर है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अब भारतीय गाय के नस्लों के बारे में जानते हैं। भारतीय गाय के नस्लों के बारे में जाने तो हम इन्हें तीन भागों में बांटते हैं। पहला भारवाहक, दूसरा दुधारू और तीसरा द्विकाजी। द्विकाजी अर्थात सर्वांगी नस्ल की गाय। चलिए समझते हैं ये तीनों क्या है। पहला दुधारू गाय की नस्लें वो हैं जो गाय दूध तो अधिक देती है, परंतु उनके जो उनसे जो प्राप्त बैल होते हैं वो कृषि कार्य या भार वहन हेतु अच्छे नहीं होते हैं। इसके अलावा जो दूसरा है भारवाही नस्लें, ये गाय के जो बछड़े होते हैं अर्थात बैल होते हैं वो खेती का काम तो अच्छा से कर सकते हैं, लेकिन इनसे प्राप्त जो गायें होती है वे दूध देने में ज़्यादा सक्षम नहीं होती है, ये भार के लिए यूज किए जाते हैं। और तीसरा होता है मिश्रित नस्लें, जिन्हें द्विकाजी भी कहते हैं या सर्वांगी नस्लें भी कहते हैं। इसका उपयोग अर्थात इन तरह के इन नस्लों की गाय का उपयोग दूध देने के अलावा इनके इनसे प्राप्त बैल बोझ ढोने का भी काम करते हैं। तो इस प्रकार दुधारू पशुओं में दुधारू पशुओं में सबसे पहले देखते हैं लाल सिंधी, इसे रेड सिंधी भी कहते हैं। तो रेड सिंधी किसकी नस्ल है? वो गाय की नस्ल है। आपको दुधारू याद नहीं रखना है कि कौन सी है, ज़्यादातर नस्ल ही पूछा जाता है, ज़्यादा डीपली नहीं पूछा जाता है। तो लाल सिंधी किसकी नस्ल है? तो लाल सिंधी गाय की नस्ल है। आप यहाँ इसे चित्र में देख सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा है वो है देवनी। ये देखिए देवनी का चित्र है। तो देवनी जो है वो गाय की एक नस्ल है। यह आंध्र प्रदेश में इसका मूल स्थान था, बाकी अब अन्य जगहों में भी पाया जाता है। नेक्स्ट है गिर। गिर यह गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में पाया जाता है। चित्र में आप देख सकते हैं ये सब सारे दुधारू पशु हैं। तो गिर हो गया। नेक्स्ट है साहिवाल। जो साहिवाल है ये भी दुधारू किस्म का है। इसका मूल स्थान पाकिस्तान है, लेकिन अब यह भारत में भी बृहद अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है जो दुधारू में वो है भगनाड़ी। ये ये सारे जो हम लोग देखें वो क्या था, गाय के दुधारू थे। फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं, क्या था, लाल सिंधी था, देवनी था, गिर था, साहिवाल था और भगनाड़ी था। अब हम देखते हैं भारवाहक, जो भारवाहक के लिए यूज होते हैं उसमें है मालवी। जो इनके गायों के बछड़े होते हैं वे भार ढोने में बहुत सक्षम होते हैं। तो इस प्रकार मालवी, तो मालवी किसकी नस्ल है, मालवी गाय की नस्ल है। फिर हॉलीकार, ये भी किसकी है, गाय की। ये सारे आप रट लीजिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है खिल्लारी। तो खिल्लारी भी किसकी है, गाय की है। कंगियाम, कंगियाम। नेक्स्ट है नागौरी। नागौरी किसकी है, गाय की है, या जोधपुर इलाके में अधिक पाया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट है अमृत महल। अमृत महल भी गाय की प्रजाति हो गया, नस्ल हो गया सॉरी। इसके बाद जो है पवार है, बछौर है, बरगूर है, गंगा तीरी है, खेरीगढ़ और कैन कथा। ये सारे क्या थे, गाय के प्रमुख नस्लें थे। भारवाहक के बाद अब हम देखते हैं गाय के सर्वांगी किस्म के नस्लें। सर्वांगी अर्थात द्विकाजी, जो दोनों काम के लिए यूज किया जाते हैं। इसमें पहला है निमाड़ी। इस बार बिहार एसआई के एग्जाम में पूछा गया था अभी कि नेवारी किसकी नस्ल है, तो ऑप्शन था, तो उसमें किसके नेवारी किसका होगा, गाय का था। इसके अलावा नेक्स्ट जो है ओंगोल। ओंगोल भी किसकी हो गई, गाय की। कॉकरेज, कॉकरेज याद रखिएगा, इससे भी काफ़ी प्रश्न बनता है। कॉकरेज गाय का सबसे प्रसिद्ध भारवाही नस्ल है। ये सबसे ज़्यादा भार ढोने में सक्षम होती है, जो इस इस गाय से प्राप्त बैल होते हैं। थारपाकर, थारपाकर भी सर्वांगी नस्ल की गाय है। मेवाती, हरियाणवी, ये सारे देख लीजिएगा। इसके बाद जो है वो है राही, कृष्णा घाटी और गाँव लावे। तो ये सारे किसके थे, गाय के नस्ल थे। गाय के कुछ अन्य नस्ल भी हैं, उसे देख लीजिएगा। जैसे में सीरी, ये सिक्किम और दार्जिलिंग में पाया जाता है। हालांकि इसका जो <clears throat> भूटान में इसका मूल स्थान है। इस तो सीरी कहाँ हो गया, सिक्किम और दार्जिलिंग में। नेक्स्ट है बाचुर, बाचुर बिहार में गाय की प्रजाति है। फिर है घुमस घुमुसारी, फिर है भिज भिंजरा भिंजारपुरी और मोटू भी क्या है, गाय की एक प्रजाति है। नेक्स्ट है डांगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम देखते हैं होलस्टीन फ्रीजियन। होलस्टीन फ्रीजियन जो है गाय की दूध उत्पादन क्षमता विश्व में अन्य गायों की तुलना में सबसे ज़्यादा है। तो किसकी है? होलस्टीन फ्रीजियन की। ये होलस्टीन फ्रीजियन की का चित्र है। इसके बाद जो है गाय से रिलेटेड विदेशी नस्ल की गायों में भारतीय नस्ल की गायों की संकर प्रजाति जरसिंध है। जो जरसिंध है वो संकर प्रजाति है, अर्थात विदेशी और देसी नस्लों को मिलाकर बनाया गया है। क्या है? जरसिंध है। इसके बाद जो देखते हैं तो गाय से इतने ही नस्लों के बारे में प्रश्न बनते हैं। यहाँ से एक चीज़ आप और याद रख सकते हैं कि सरकार का एक योजना आया था 28 जुलाई 2014 को, अर्थात 2014 में एक योजना आया था जिसका नाम था राष्ट्रीय गोकुल मिशन। तो राष्ट्रीय गोकुल मिशन कब आया था? 2014 में आया था। और उसका जो मिशन था उसका लक्ष्य क्या था, क्या उसका लक्ष्य था प्राप्ति करना? तो उसके अंतर्गत देसी नस्ल के गायों को संरक्षण और विकास के संदर्भ में में लाई गई यह परियोजना थी। तो राष्ट्रीय गोकुल मिशन आपको याद रखना है, यह देसी नस्ल की जो गायें हैं उसको संरक्षण से संबंधित है। अब हम देखते हैं भैंसों की जो नस्लें हैं उसे, भारतीय भैंसों की। भारतीय भैंसों के अंतर्गत जो भैंसों पर अनुसंधान के लिए एक अनुसंधान केंद्र बनाया गया है, अर्थात केंद्रीय भैंस भैंस अनुसंधान संस्थान, वो कहाँ है? तो वो हिसार में है। हिसार कहाँ है? हरियाणा में। तो चलिए देखते हैं हम भारतीय भैंसों की नस्लें। इसमें दो तरह के नस्लें होते हैं, एक भारी भैंसें होते हैं जो देखने में काफ़ी भारी भरकम होती है, और दूसरा हल्की भैंसें होती है। तो भारी भैंसों के अंतर्गत आता है सबसे पहले देखते हैं जो है जाफराबादी। आप फिगर में देख सकते हैं यह जाफराबादी ही है, यह काफ़ी भारी भरकम दिख रही है, यह गुजरात इलाके में अधिक पाई जाती है। तो जाफराबादी किसकी नस्ल है? तो जाफराबादी भैंस की नस्ल है। इसके बाद जो सेकंड है वो है मुर्रा। मुर्रा भी भैंस की नस्ल है। मुर्रा के बारे में विशेष विशेषता जाने तो यह मूलतः अविभाजित पंजाब का पशु है, अर्थात उस समय जो हमारा पाकिस्तान था उसी का पंजाब था, वहाँ पाया जाता था। अर्थात जो पंजाब अविभाजित भारत और पाकिस्तान जो दोनों मिलाकर एक पंजाब था, उसकी बात की जा रही है। तो मुर्रा का मूल स्थान अविभाजित पंजाब में है। तो मुर्रा किसकी नस्ल है? भैंस की नस्ल है। हरियाणा में मुर्रा को इसे काला सोना भी कहा जाता है। तो काला सोना किसे कहा जाता है? तो काला सोना मुर्रा को कहा जाता है। कहाँ? तो हरियाणा में कहा जाता है इसे काला सोना। इस भैंस की एक और खासियत है कि इसमें वसा ज़्यादा होती है, अर्थात इसके जो दूध होते हैं उससे मक्खन ज़्यादा निकलती है। उसके बाद आप इससे ज़्यादा घी भी प्राप्त कर सकते हैं। इसे मुर्रा को पहचानने के लिए आप एक और तरकीब आजमा सकते हैं। इसका जो सींग होता है वह जिलेबी नुमा होता है। तो ज़्यादा डिटेल नहीं जानना है, बस हमको नस्ल के बारे में जानना है कि जो मुर्रा है किसकी नस्ल है, तो मुर्रा भैंस की नस्ल है। नेक्स्ट इसके बाद देखते हैं रावी, नीली रावी। तो नीली रावी भी क्या है? भैंस की भारी नस्लें है, भारी भैंसों की नस्लें है। तो तीन यहाँ पे हम देख लिए कौन कौन था, पहला था जाफराबादी, दूसरा था मुर्रा और तीसरा था नीली रावी। तो ये सारे आपको याद रखना। अब हल्की भैंसों के अंतर्गत देखते हैं। तो हल्की भैंसों में सबसे पहला जो है नागपुरी। तो नागपुरी किसकी नस्ल है? भैंस की। भदावरी, सूरती। सूरती याद रखिएगा, इससे काफ़ी प्रश्न बनते हैं क्योंकि कभी <clears throat> कभी गाय भी लोग समझकर इसका आंसर कर देते हैं सूरती का, लेकिन ये किसका नस्ल है? भैंस का नस्ल है। तराई, तराई किसका नस्ल है? तराई भैंस का नस्ल है। हमसाना, हमसाना किसका है? भैंस का। नेक्स्ट है पंढरपुरी, पंढरपुरी भी भैंस की नस्ल है। उसके बाद काला हांडी और चिलिका, ये सारे भैंस के नस्ल है। अन्य जो भैंस के नस्लें हैं वो है तोड़ा। तोड़ा क्या है? भैंस का नस्ल है। टोड़ा एक जनजाति भी है, नीलगिरी पहाड़ी पर रहती है। तो जो तोड़ा भैंस का जो एक प्रकार का नस्ल है वो भी नीलगिरी पहाड़ी पर ही पाया जाता है। तो चलिए अब नेक्स्ट इसके बाद देखते हैं बकरी के नस्लें। तो बकरी के बारे में हम और कुछ जाने तो सबसे पहले जो बकरी है इसे गरीबों का गाय भी कहा जाता है। तो गरीबों का गाय किस पशु को कहा जाता है? तो बकरी को कहा जाता है गरीबों का गाय। बकरी का जो दूध होता है उसमें आयरन और पोटेशियम इन दोनों प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, आयरन और पोटेशियम। आयरन की मात्रा गाय के दूध की अपेक्षा दस गुना अधिक होता है बकरी के दूध में, तो ये आप याद रखिएगा। बकरी में संख्या की दृष्टि से जो भारत में है सबसे अधिक पाया जाता है। तो भारत बकरी में सब सर्वप्रथम स्थान है, मतलब सर्वाधिक पाई जाती है। बकरी के अलावे यहाँ भैंस में भी प्रथम स्थान है, गाय में भी प्रथम स्थान है और बकरी में, ये तीनों याद रखिएगा। लेकिन भेड़ में द्वितीय स्थान पर है भारत, पहला स्थान पर कौन है तो चाइना है। तो चलिए अब बकरी के हम नस्लें देखते हैं। पहला जो है जमुनापुरी। जमुनापुरी बकरी का नस्ल है जो सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी है। जमुनापुरी जो है सर्वाधिक दूध देती है। नेक्स्ट देखते हैं पश्मीना। तो पश्मीना लद्दाख क्षेत्र में पाया जाता है। ये आप इसका एक फोटो के माध्यम से देख सकते हैं, ये पश्मीना ही है, ये लद्दाख का चित्र है। तो पश्मीना को जो यूज होता है इसका जो ऊन ऊन बनाने में होता है इसके बालों से। तो पश्मीना किसकी प्रजाति है? एक बकरी की सॉरी बकरी की नस्ल है। यह ऊन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। कौन? पश्मीना। इसके बाद जो नेक्स्ट देखते हैं बलूची। बलूची जो बक, बकरी का नस्ल है वह सर्वश्रेष्ठ प्रजाति है किसका? मांस के लिए। तो बलूची का यूज किसके लिए होता है? मांस उत्पादन के लिए। नेक्स्ट है बारबरी, या इसे बड़वारी भी कहते हैं। ये बक, ये भी बकरी का एक नस्ल है। च, चम चंबा गद्दी भी क्या है? बकरी का नस्ल है। तो बकरी से इतने ही प्रश्न बनते हैं। अब हम देखते हैं भेड़ों से संबंधित प्रश्न। भेड़ की जो नस्लें हैं उस इसमें भी दूध हेतु, मांस हेतु और ऊन हेतु इसका यूज किया जाता है। तो कूका, कूका को दूध हेतु यूज कर, किया जाता है। गुरेज, लोही, लोही जो है यह सर्वाधिक दूध देने वाली भेड़ की नस्ल है। इसे आप याद रखिएगा किसे? लोही के बारे में। लोही जो है सबसे ज़्यादा दूध देती है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वह है नूरेज। क्या है? नूरेज। तो ये सारे क्या था? भैंस की, ए, सॉरी भेड़ की नस्लें थी। नेक्स्ट है मांस देने वाले जलौनी। क्या है? भेड़ की नस्ल है जो इसे मांस का यूज होता है, इस, इस यूज किया जाता है। इसके बाद है मांड्या। मांड्या भी क्या है? मांस के लिए इसका यूज किया जाता है। बजीरी भी मांस के लिए। हसन, शाहबादी और नेल्लौर। तो इस, इसे आप ध्यान से देख लीजिएगा और इसे याद कर लीजिएगा। इसके बाद जो है ऊन हेतु जो भेड़ों का नस्ल है उसे उनको देखते हैं। पहला है मारवाड़ी, फिर है भादरवाल, फिर है जलौनी, नेक्स्ट बीकानेरी, नेक्स्ट भाकरवाल, दक्कनी, मालपुरा, चोकला, मागरा, बेलारी और काठियावाड़ी। ये सारे ऊन हेतु यूज किए जाते हैं। अब हम इसके बाद देखते हैं कि भारतीय भेड़ों की नस्ल सुधारने के लिए मेरी मेरीनो भेड़ का आयात किया जा रहा है। ये मेरीनो भेड़ है जो काफ़ी विश्व प्रसिद्ध है। मेरीनो भेड़, तो भारतीय भेड़ को नस्ल को सुधारने के लिए इसे उसका संकरण के माध्यम से, संकर के माध्यम से किया जाएगा। तो मेरिनो भेड़ का क्या किया जा रहा है? भारत में आयात किया जा रहा है। ये मूलतः स्पेन का एक भेड़ का नस्ल है। कौन? मेरिनो। तो मेरिनो याद रखिएगा, ये भी भेड़ से है। हस्साडेल और कोरियाडेल भारत में बनाई गई भेड़ की वर्ण संकर नस्लें हैं। ये वर्ण संकर नस्लें हैं, भारत में बनाया गया। इसको दो भेड़ों के मेल से बना है। तो कौन कौन है? एक जो है आपका हो गया हस्साडेल और जो सेकंड वन है वो कोरियाडेल। तो ये दोनों याद रखिएगा किस तरह का वर्ण संकर नस्लें हैं। इसके बाद आगे देखते हैं, 2016 में भारतीय सरकार ने उड़ीसा की दुर्लभ आनुवांशिक लक्षण वाली केंद्रपाड़ा भेड़, कौन सा भेड़? केंद्रपाड़ा भेड़ कहाँ का? उड़ीसा के एक दुर्लभ है जो जिसका अस्तित्व खत्म होने के कगार पे था, तो को विलक्षण प्रजाति के श्रेणी में रखा है। तो किसे? केंद्रपाड़ा को। यह काफी दुर्लभ प्रजाति है भेड़ की एक केंद्रपाड़ा। नेक्स्ट है, ऊन की दृष्टि से राजस्थान अग्रणी राज्य है। जो राजस्थान है वह ऊन की दृष्टि से क्या है? भारत में अग्रणी राज्य है। तो इन सारे नस्लों के बारे में जो बताया गया उसे आप अच्छे से देख लीजिए और इसे याद कर लीजिए, एक दो बार देखिएगा वीडियो को। तो यहीं पे समाप्त होता है दोस्तों यह वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा इसे। देखने के लिए धन्यवाद।